Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और आज हम यहाँ पे बात करेंगे हमारे PYQ session की। ये I think session 19 है हमारा फॉर PYQ। अ, इसमें हम punjab civil services के you know जो भी PYQ हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं जनरल स्टडीज़ के। ओके, सो क्वेश्चन नंबर 9 से हम स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाले क्वेश्चन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, राइट। सो क्वेश्चन नंबर 9, हाँ जी, तो please read the question, right. पहले आप क्वेश्चन को रीड कीजिए और फिर उसका आंसर कीजिए, ठीक है जी। तो रीड कीजिए क्वेश्चन को फटाफट से, ठीक है, फिर उसके नीचे के ऑप्शंस पढ़िए और फिर उसको आंसर कीजिए, ठीक है स्टूडेंट, राइट। क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़ लेना है स्टूडेंट, फिर उसको क्या करना है, यहाँ पे आपको अटेम्प्ट करना है, ठीक है। अटेम्प्ट ज़रूर करना है स्टूडेंट, हर बच्चा जो है वो क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की ट्राई ज़रूर करे, चाहे फिर उसने पहले पढ़ा है चाहे नहीं पढ़ा, क्योंकि जब आप क्वेश्चन पढ़ते हो तो आप वर्ड से फैमिलियर होते हो, राइट। उन वर्ड्स के बारे में आप सोचते हो कि हाँ जी कैसे वर्ड आए हैं, किस तरीके से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, राइट। तो पढ़ो ज़रूर क्वेश्चन को, ओके। सो पढ़ो स्टूडेंट्स, मैं आपको यहाँ पे 10 सेकेंड 20 सेकेंड का मैं आपको ब्रेक दे देती हूँ, ठीक है। पॉज लेते हैं और फिर क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कीजिए। हाँ जी, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। कहता है with reference to the wild life protection act 1972, wild life protection act 1972 पे क्वेश्चन है। फॉलोइंग स्टेटमेंट्स क्या है? It was formed in order to follow fulfil the India's international obligation under the convention on biological diversity. Biological diversity जो एक हमारी कन्वेंशन है, कहता है उसके अंडर बना है। As per the law only a part of the wild life animal is considered as wild life trophy. कहता है कुछ पार्ट ही वाइल्ड लाइफ एनिमल का कंसीडर किया जाएगा वाइल्ड लाइफ ट्रॉफी के। करेक्ट स्टेटमेंट पूछी है, 1 2 बोथ 1 एंड 2, नीदर 1 नीदर 2। तो स्टूडेंट इसका करेक्ट ऑप्शन है D, neither 1 neither 2, because ना तो कोई ऐसी ऑब्लिगेशन है और ना ही ऐसा कुछ है कि सिर्फ वाइल्ड एनिमल्स को ही उसमें माना जाएगा। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर प्लांट्स, हमारा जितना भी फ्लोरा एंड फ्यूना है उन सबको कंसीडर किया जाता है, ठीक है, सबको प्रोटेक्ट किया जाता है, ठीक है जी, ओके, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आप मुझे बताइए वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर कितने स्केड्यूल हैं, ठीक है। स्केड्यूल के बारे में आपको मुझे बताना है स्टूडेंट, शेड्यूल कितने हैं ये आप मुझे बताओगे, ठीक है, अमेंडमेंट के अकॉर्डिंग, जो अभी रिसेंटली हमारी अमेंडमेंट हुई थी ना पीछे से, ठीक है, उस हिसाब से आपको बताना है, ठीक है। अच्छा, तो शेड्यूल के बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है स्टूडेंट। तो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे।
ठीक है, तो टेन नंबर क्वेश्चन कीजिए, फैक्चुअल क्वेश्चन है, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, पढ़ो स्टूडेंट। कंजली वेटलैंड वेटलैंड के ऊपर है। अच्छा, तुम मुझे सबसे पहले तो ये बताओ what is wetland, wetland होता क्या है? ठीक है, वेटलैंड वेटलैंड पता तो हो, चले कि वेटलैंड है क्या स्टूडेंट। तो वेटलैंड क्या होता है student, it is a transition zone. ये एक ट्रांजिशन जोन होती है स्टूडेंट, ठीक है, ट्रांजिशन जोन होती है किसके बीच में, कोई भी दो इकोसिस्टम, कोई भी दो इकोसिस्टम के बीच का ट्रांजिशन सिस्टम एरिया जो डेवलप होता है उसको हम वहाँ पे वेटलैंड वहाँ पे डेवलप हो जाता है स्टूडेंट। ठीक है, वेटलैंड एक डेवलप हो जाता है, मतलब एक तरीके का बफर एरिया होता है। यहाँ पे आप इकोटोन से स्टूडेंट वो मत कर देना, आप यहाँ पे कंफ्यूजिंग कंफ्यूजन मत क्रिएट कर देना, क्योंकि transition area between two ecosystem में भी आप वहाँ पे शायद में भी आप इकोटोन समझ जाओ, नहीं वहाँ पे उस चीज़ को कंसीडर मत कर लेना। वेटलैंड का मतलब है जैसे मान लो कोई फॉर एग्जांपल यहाँ पे कोई रिवर आ रही है, ठीक है, फिर उसने थोड़े टाइम बाद अपना कोर्स चेंज कर लिया, वो इधर वाली साइड डाइवर्ट हो गई, तो यहाँ पे क्या होता है ना, बहुत सारा पानी खड़ा हो जाता है, ठीक है, पानी रुक जाता है, फिर धीरे धीरे उसमें अलग टाइप की एक यूनिक टाइप का इकोसिस्टम डेवलप हो जाता है, ठीक है, इकोसिस्टम डेवलप हो जाता है। जो ये वाला इकोसिस्टम है, जो रिवर वाला, जो रिवर का इकोसिस्टम है, ऑब्वियसली वो इससे अलग है, है ना। पहले यहाँ पे कोई पानी पूरी पूरी रिवर ही निकल रही थी, अब यहाँ पे क्या है, ये एरिया थोड़ा कट गया है, ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या है, अलग तरीके का ए, जो एरिया है वो डेवलप हो जाता है, एक तरीके अलग तरीके का यूनिक इकोसिस्टम डेवलप हो जाता है, ठीक है। कुछ varieties, species, right, flora fauna कुछ ग्रो कर जाता है यहाँ पे, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, वेटलैंड कहते हैं। और वेटलैंड जो होते हैं ना स्टूडेंट्स, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं हमारी you know कुछ स्पीसीज़ को कंजर्व कंजर्व करने के लिए, राइट, हमारे इकोसिस्टम के लिए, ठीक है, वो एक बैलेंस क्रिएट करते हैं, ठीक है, बैलेंस क्रिएट करते हैं स्टूडेंट हमारे, ठीक है। इसमें ना आप, आपने ना एक केस केस स्टडी भी आती है कि इसमें ना बहुत ही इंपॉर्टेंट सी, ठीक है, मैं आपको, मुझे अभी ज़्यादा याद नहीं है स्टूडेंट, वो मैं रिकॉल नहीं कर पा रही, बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। दिल्ली में ना एक वेटलैंड है, ठीक है, दिल्ली में एक वेटलैंड है, ठीक है, एक एरिया के अंदर। मैं आपको थोड़ा बताती हूँ कि क्या इंपॉर्टेंस होती है, ठीक है, वेटलैंड कितना इंपॉर्टेंट होता है हमारे लिए, ठीक है। तो वहाँ पे वेटलैंड था, but due to pollution, due to pollution, ठीक है, यमुना रिवर के थोड़ा पास में है वो, डेवलप है ऑब्वियसली, ठीक है, तो वो वेटलैंड क्या है, बिल्कुल पॉल्यूटेड हो जाते हैं, ठीक है, पॉल्यूटेड हो जाता है। जो आसपास के वहाँ पे पॉपुलेशन, रहने वाली पॉपुलेशन थी, वो देखते हैं कि उनका ग्राउंड वाटर बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाता है, क्योंकि उसमें बहुत सारा इंडस्ट्रियल वेस्ट ला ला के वहाँ पे डंप करना शुरू कर देते हैं उस वेटलैंड के अंदर। फिर एक पर्सन है दिल्ली रेजिडेंट है वो, ठीक है, वो इस वेटलैंड को क्लीन करने का क्या करते हैं, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते हैं, ठीक है। और वो पर्सन जो है, ठीक है, वो पूरा इस वेटलैंड को क्या कर देता है, क्लीन कर देता है, ठीक है। यहाँ से पॉल्यूशन जो है, मतलब जितना भी पॉल्यूटेड, जो भी पॉल्यूटेड यहाँ पे जो भी कुछ पड़ा होता है उसको वो सबको क्लीन कर देता है, उस वेटलैंड को बहुत अच्छे से उसको कंजर्व करता है, ठीक है। और कुछ सालों की मेहनत के बाद ये देखा जाता है स्टूडेंट कि जो पॉल्यू जो पॉपुलेशन वहाँ पे रह रही थी, जो रेजिडेंशियल एरिया था, वहाँ का जो ग्राउंड वाटर था वो धीरे धीरे बिल्कुल क्लीन हो जाता है, ठीक है, और उनको clean water, drinking water available फिर से हो जाता है, ठीक है। तो मैंने मैंने ये you know एक टीवी पे शो देखा था, ठीक है, डॉक्यूमेंट्री देखी थी मैंने, डॉक्यूमेंट्री देखी थी, तो वहाँ पे वो बता रहे थे कि इंपॉर्टेंस ऑफ वेटलैंड क्या चीज़ है, ठीक है, कि वेटलैंड को कंजर्व करना कितना इंपॉर्टेंट होता है, किस तरीके से you know हमारा पूरा इकोसिस्टम को वो बैलेंस करके रखते हैं, ठीक है। तो उसने बताया कि ये जो वेटलैंड है, ठीक है, यहाँ पे यहाँ से जो पानी है वो रिस रिस के नीचे जाता है, ठीक है, ज़मी उसमें जाता है, फिर वहीं वही ग्राउंड वाटर हम अपने घरों में, ठीक है, वो थ्रू पाइपिंग जो है उनको वो निकालते हैं, ठीक है। लेकिन वेटलैंड अब पॉल्यूटेड हो चुका है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी मेटल्स हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है स्टूडेंट, नीचे का ग्राउंड वाटर जो है वो पॉल्यूट हो जाता है, ठीक है, ओके, ठीक है। तो समझ में आया कि इंपॉर्टेंस क्या है स्टूडेंट वेटलैंड की, राइट। तो बहुत ज़्यादा इकोसिस्टम को बैलेंस करने में रोल प्ले करता है। तो यहाँ पे कंजली वेटलैंड के बारे में पूछा, कहता है कौन से डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, तो it is in Kapurthala district, ठीक है। पंजाब के अंदर स्टूडेंट बहुत सारी रिवर्स बहती हैं, खास करके दो मेन रिवर्स हैं हमारी सतलुज और ऊपर से हमारी ब्यास आती है, और फिर यहाँ से चेनाब, झेलम, राइट, ये सारी रिवर्स हैं, रावी रिवर निकलती है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो रिवर्स और उनके आसपास के जितने भी वेटलैंड एरियाज हैं, ओके, ठीक है स्टूडेंट्स, ठीक है जी। तो एटीन इलेवन नंबर क्वेश्चन पढ़िए student. Eleven number question totally current affair oriented question है स्टूडेंट, करंट ओरिएंटेड क्वेश्चन है, आपको आता है तो ठीक है, ठीक है, अदरवाइज ऐसे क्वेश्चंस का आपको लोड नहीं लेना है, ठीक है। उस टाइम के करंट अफेयर का क्वेश्चन है, ठीक है, 2018 में, ठीक है, तो ज़्यादा लोड नहीं लेना है, तो बट क्वेश्चन को हम पढ़ लेते हैं कि किस तरीके से एग्जामिनर ने सेट किया। हालांकि बहुत ही डिफिकल्ट सा क्वेश्चन है और ट्रिकी क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को स्टूडेंट अवॉइड ही करना पेपर में, ठीक है, उनको अटेम्प्ट करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि अटेम्प्ट करोगे, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बट फिर भी अगर आप उसको अटेम्प्ट करोगे तो आपका टाइम तो जाया जाएगा ही, क्योंकि ऐसा तो है नहीं आप कोई भी ऑप्शन उठा के लगा दोगे उसमें, ठीक है, तो पढ़ोगे तो ज़रूर, ठीक है, ओके। तो देखो regarding New MSP of paddy declared by the government in July 2018। तो पहला स्टेटमेंट है, कहता है MSP of paddy has been increased by 200 per quintal and grade A variety के लिए 160 पर क्विंटल। सेकेंड ऑप्शन है, कहता है MSP of paddy common grade has been increased by 160 per quintal और ग्रेड ए वैरायटी के लिए 200 पर क्विंटल। ठीक है, फिर दूसरा बोलता है third statement, the new MSP for paddy common grade और ग्रेड ए के लिए 1750 का पर क्विंटल। फोर्थ स्टेटमेंट है, कहता है new MSP of paddy common grade के लिए 750 पर क्विंटल और हमारा ग्रेड ए का 1800 पर क्विंटल। तो स्टूडेंट जो इसका करेक्ट ऑप्शन था that is 1 and 4। ठीक है, 1 एंड 4 इसका करेक्ट ऑप्शन है स्टूडेंट। ठीक है जी, ओके। तो मूव करते हैं आगे फर्दर, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चंस को हम वो भी नहीं करेंगे, इवन एक्सप्लेन भी नहीं करूँगी मैं, ठीक है, because that's not so important now. ठीक है, तो 12 नंबर क्वेश्चन पढ़िए, कहता है what is the zoological name state bird of Punjab. Punjab का स्टेट बर्ड क्या है स्टूडेंट? बाज, है ना, आप सबको पता ही होगा, राइट। तो उसका यहाँ पे जूलॉजिकल नेम पूछा है स्टूडेंट। हाँ जी, तो किस किस को पता है बायोलॉजिक इसका जूलॉजिकल नेम बताओ, किस किस को पता है स्टूडेंट जूलॉजिकल नेम? तो इसका जूलॉजिकल नेम है स्टूडेंट एसिप्टर जेनिटिस, जेंटिलिस। ठीक है, एसिप्टर जेंटिलिस इसका नाम है स्टूडेंट, किसका? बाज का। ओके, ठीक है जी, तो let's move further. 13 number question पढ़ते हैं। हाँ जी, पढ़िए क्वेश्चन को पढ़िए। कहता है India has been given its approval Raptor M U M O U memorandum of understanding, what what which of the following statements are true regarding the Raptor M O U. ठीक है, तो पहली स्टेटमेंट में कहता है, कहता है it falls under UN convention of conservation of migratory species of wild life animals. दूसरा कहता है it is about conservation of birds of prey in Africa and Eurasia. तीसरी स्टेटमेंट कहता है, कहता है it is not legally binding. ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, कभी भी कोई क्वेश्चन के अंदर वो लीगली बाइंडिंग है या नहीं है, ऐसी कन्वेंशंस के बारे में, ऐसी ट्रीटीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन सी लीगल बाइंडिंग है और कौन सी नहीं। तो इन्वायरमेंट में आपके पास एक बहुत अच्छा चैप्टर्स है कन्वेंशन से रिलेटेड, उसको आप बार बार रिवाइज करना, ठीक है। एक बार में, दो बार में आपको याद नहीं होगा कि कौन सी लीगल बाइंडिंग है कौन सी नहीं है, बट प्लीज़ प्लीज़ आप इतना इंश्योर ज़रूर करना कि कोई ट्रीटी जो है वो लीगली बाइंडिंग है या नहीं। लीगली बाइंडिंग ट्रीटीज़ बहुत कम है, ठीक है, इसलिए उनको याद करना बहुत ईजी है। तो बाकी जितनी भी बची that is not legally binding, ठीक है, तो इस इस पे आप ध्यान रखो, ठीक है। तो माइग्रेटरी स्पीसीज पे ये क्वेश्चन है स्टूडेंट। दूसरा कहता है the Raptor MOU extends its coverage to 76 species of bird of prey out of which many species also occur in India. तो करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है स्टूडेंट इसमें से, तो स्टूडेंट इसकी सारी ही स्टेटमेंट्स करेक्ट है, ठीक है, ये लीगल बाइंडिंग नहीं है, ये बात आप याद रखना कि UN convention of conservation of migratory species of wildlife sanctuary is not a legally binding. ठीक है, तो मुझे यहाँ पे दो मेन पॉइंट आपको बताने हैं कि it is not legal binding. ठीक है, ये नंबर चेंज होता रहता है, इसको आप अपडेट कर लेना। ठीक है, इस टाइम पे जो भी सीरीज़ है, ओके, ठीक है जी। तो मूव करते हैं आगे फर्दर क्वेश्चन पे। तो फोर्टी नंबर क्वेश्चन अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट्स। हाँ जी, अटेम्प्ट कीजिए स्टूडेंट फोर्टीन नंबर क्वेश्चन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट, बहुत ही क्रिटिकल। इवन मैं ये कहूँगी कि अगर कोई क्वेश्चन रिपीट हो सकता है तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आराम से रिपीट हो सकता है। ठीक है, because Indian vulture जो है इसको लेकर इंडियन गवर्नमेंट बहुत सारे इनिशिएटिव्स लेकर आ रही है और बहुत सीरियस है। ठीक है, खास करके हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, ये जो स्टेट्स हैं ये बहुत एक्टिव हैं vulture culture, you know conservation को लेकर। क्यों एक्टिव हैं, राइट, ये आपको पता होना चाहिए। हम्म, कहता है ट्रू बताना है इंडियन वल्चर के बारे में। कहता है it is called Gyps indicus as per bionomical, binomial nomenclature. ठीक है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ठीक है, इसको हम इंडिकस ही कहते हैं। अच्छा, नेक्स्ट है the cause of the decline is the population of Indian vulture has been identified as poisoning caused by the veterinary drug diclofenac. See here student, this is very important. See here student, सबसे पहले तो आप एक चीज़ जानो कि वल्चर हमारे इकोसिस्टम के लिए क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्यों इम्पॉर्टेंट है वो हमारे इकोसिस्टम को कैसे बैलेंस करते हैं। सी here student, जो वल्चर है स्टूडेंट वो फीड करता है डेड ऑर्गेनिजम्स के ऊपर। ठीक है, तो स्टूडेंट इसको हम नेचुरल किल नेचुरल क्लिनजर भी कहते हैं। ठीक है, क्लिनजर बोलते हैं स्टूडेंट इसको। क्यों कहते हैं ऐसा स्टूडेंट? क्योंकि ये नेचुरली क्लीन करता है स्टूडेंट हमारे जितना भी वेस्ट है। आप देख रहे हो, देख रहे हो स्टूडेंट, कोई भी ऑर्गेनिज्म की डेथ हो जाती है, ठीक है, तो कितने सारे पैथोजेंस उसके ऊपर ग्रो कर जाते हैं। और हो सकता है स्टूडेंट की कोई ऑर्गेनिज्म किसी ऐसी बीमारी से मरा हो, ठीक है, जो कम्युनिकेबल हो, जो फैल सकती हो। तो आप देखिए कि अगर ऐसी कोई डिजीज़ अगर हर जगह पे फैल जाए तो कितना ज़्यादा वो नुकसान कर सकते हैं। इवन हो सकता है कि वो डिजीज़ पास कर जाए दूसरे हम ह्यूमन बीइंग के अंदर भी, राइट। जैसे अभी कोविड नाइन्टीन जो है वो ऐसा माना जाता है कि चाइना के अंदर राइट। चाइना से ये फैला और it is a zoonotic disease, right. अभी तक इसके बारे में कोई खास कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं है कि ये कैसे फैला, वुहान से किस तरीके से निकला, ठीक है। बट बहुत सारी ऐसी रिपोर्ट्स क्लेम करती हैं कि चाइना के अंदर बहुत ज़्यादा जो रॉ मीट है उसको खाया जाता है, ठीक है, और उसमें बहुत सारे जानवरों को, ठीक है, अंधाधुंध, अंधाधुंध मतलब देखा भी नहीं जाता कि ये कौन सा जानवर है, और वहाँ पे उसको, अ, मीट की या you know, अ, जो मटन की मार्केट है, ठीक है, वहाँ पे उसको सेल किया जाता है। और आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स कि बहुत सारे बर्ड्स, एनिमल्स, इंसेक्ट्स जो होते हैं स्टूडेंट्स, वो कैरियर होते हैं अलग-अलग वायरस, बैक्टीरिया और फंजाई, अलग-अलग पैथोजेंस के, ठीक है। वो उनकी बॉडी पे रहते हैं, ठीक है, वो उनको हार्म नहीं करते, बट अगर वो फूड चेन के थ्रू किसी और ऑर्गेनिज्म में वो पहुँच जाए तो हो सकता है कि वहाँ पे वो you know multiply करना स्टार्ट कर दें एंड आफ्टर that वो बहुत ज़्यादा उसको नुकसान पहुँचाएँ, ठीक है। और and it can be, you know, cause disease, right. So students, उसी तरीके से जो वल्चर्स होते हैं, ठीक है, उनको नेचुरल क्लिनजर बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? क्योंकि वो क्लीन करते हैं, राइट, जितनी भी डेड बॉडीज़ होती हैं उनको वो खाते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो वल्चर्स जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं हमारे इकोसिस्टम के लिए, right. So that's why student यहाँ पे क्या है ना, एक ड्रग आती है स्टूडेंट, एक ड्रग यूज़ करते हैं हमारे कौन से वेटनरी, जो एनिमल्स के डॉक्टर होते हैं, वेटनरीज होते हैं, वो एक ड्रग यूज़ करते हैं जब भी कोई एनिमल बीमार पड़ता है, उसको फीवर वगैरह होता है, तो उसको, उसके लिए वो एक ड्रग यूज़ करते हैं डाइक्लोफेनिक, ठीक है, एज ए पेन किलर, ठीक है, डाइक्लोफेनिक वो यूज़ करते हैं स्टूडेंट। और जो एनिमल मान लो उसको वो बीमार था, उसको डॉक्टर ने, वेटनरी डॉक्टर ने उसको डाइक्लोफेनिक दी, ठीक है, उसके बाद उस एनिमल की डेथ हो गई, तो ऑब्वियसली उसके ऊपर उसको खाएगा कौन, अब वल्चर खाएगा, राइट। तो जो वल्चर है स्टूडेंट, उसके अंदर जब वो डाइक्लोफेन जाता है तो क्या करता है, वो वल्चर की किडनीज को ख़राब कर देते हैं, किडनीज को क्या कर देता है स्टूडेंट, डैमेज कर देता है, जिसकी वजह से वल्चर की धीरे धीरे डेथ हो जाती है, धीरे धीरे डेथ हो जाती है वल्चर्स की। और देखा गया स्टूडेंट, जब you know बहुत टाइम बाद ये नोट किया गया कि वल्चर्स की जो पॉपुलेशन है वो धीरे धीरे ग्रेजुअली वो कम होती जा रही है, ठीक है। तो बाद में गवर्नमेंट को पता चला कि ये जो है वो किसी you know ऐसा नहीं है कि उसका हैबिटेट एरिया जो है वो कम हो गया है या फिर कोई प्रीडेटर है जो उसको खा रहा है, राइट, ऐसा कुछ भी नहीं है। उन्होंने देखा कि ये किडनी फेलियर की वजह से इसकी डेथ हो रही है और उसके पीछे का जो मेन रीज़न है that is the diclofenac.
ठीक है स्टूडेंट, तो इसको कंजर्व करने के लिए बहुत सारे कंजर्वेटिव इवन सेंटर्स भी बनाए जा रहे हैं, जहाँ पे कुछ रेडियस में जहाँ पे भी वल्चर्स रह रहे हैं वहाँ पे डाइक्लोफेनिक जो, अ, ड्रग है उसको बिल्कुल पूरी तरीके से हंड्रेड परसेंट उसको कम्प्लीटली बैन कर दिया गया है बाय गवर्नमेंट। ठीक है, तो देखिए कहता है Jatayu conservation breeding centre is situated in Jharkhand, नहीं it is in, I think so it is in Haryana. ठीक है, इट इज इन हरियाणा, हाँ ये हरियाणा के अंदर ही है। ठीक है, जो जटायु कंजर्वेशन है ना स्टूडेंट, ये झारखंड में नहीं है student, this is in Haryana. ठीक है, नेक्स्ट है recently Gyps vulture reintroduction programme was launched by the conservation of Indian vulture by the Haryana government, this is also correct statement. तो इसका डी ऑप्शन बनेगा स्टूडेंट, वन टू एंड फोर। ठीक है जी, ओके, ठीक है बच्चे, नेक्स्ट मूव करते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे। तो पढ़िए student fifteen number question, match the following है। ठीक है, एग्रो क्लाइमेटिक जोन है ए एंड बी, उसको आपको यहाँ पे मैच करना है। हाँ जी, कीजिए फिर, कीजिए स्टूडेंट, पढ़िए और फिर अटेम्प्ट कीजिए। हाँ जी, ए एंड बी कहता है central plain zone, sub mountain undulating zone. ठीक है, नेक्स्ट है western zone, western plain zone, इसके बारे में पूछा हुआ है। ठीक है, तो क्वेश्चन को पढ़िए स्टूडेंट, क्या है, कहता है सेंट्रल प्लेन जोन। तो सेंट्रल प्लेन जो है, जोन जो है ना स्टूडेंट, उसको वो जलंधर को बोलते हैं। सब माउंटेन अनडाइल्यूटिंग जोन जो है that is in Hoshiarpur. Western zone जो है student that is in with Moga, और वेस्टर्न प्लेन जोन जो है दैट इज फिरोजपुर। तो करेक्ट ऑप्शन बनेगा स्टूडेंट बी। ठीक है, बी इसका करेक्ट ऑप्शन बनेगा। ओके जी, ठीक है जी, ठीक है बच्चे, लेट्स मूव फर्दर। हाँ जी, तो सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन पढ़िए। हाँ जी, हाँ जी, Baglihar hydro power project has been developed on river Chenab, this is correct statement, बिल्कुल करेक्ट है। बागिलहार ये हम पहले भी पढ़ के आए हैं प्रीवियस ईयर में। ठीक है, बागिलहार पहले भी हमारे सामने आया हुआ है, राइट। दूसरा कहता है Dulhasti hydro power project has been developed on river Jhelum, नहीं नहीं नहीं, this is not on Jhelum, this is also on Chenab, और ये जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक है, नेक्स्ट है Salal hydro power project has been developed on Ravi river, नहीं नहीं नहीं, this is also on Chenab student. ठीक है, ये भी जम्मू एंड कश्मीर में, I think Salal is the first hydro power project है ना। ओके, तो करेक्ट स्टेटमेंट है, तो हमारी पहली ही करेक्ट है स्टेटमेंट, तो वन ओनली आंसर इसका होगा।
ठीक है जी, ओके, ठीक है स्टूडेंट, ओके स्टूडेंट, तो इसी के साथ मैं ये सेशन यहाँ पे ओवर कर रही हूँ। ठीक है, बाकी क्वेश्चंस हम करेंगे नेक्स्ट सेशन के अंदर। और स्टूडेंट्स इसी के साथ हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है फ्रॉम फर्स्ट दिसंबर। ठीक है, तो आप फटाफट से रजिस्ट्रेशन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा स्टूडेंट। पंजाब पीसीएस का ये एक्सक्लूसिव बैच है जिसमें हम प्रीलिम्स मेंस सबकी प्रिपरेशन करवाते हैं स्टूडेंट्स, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यू नो बैच है क्योंकि इसमें हम प्रीलिम्स पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, एक्सक्लूसिवली हम प्रीलिम्स पे फोकस कर रहे हैं स्टूडेंट, जिसमें test series, live classes, recorded classes, online offline हर मोड में क्लासेस आपको अवेलेबल रहेंगी। ठीक है, CSAT की भी साथ साथ में क्लासेस चलेंगी और वीकली बेसिस पे आपकी करंट अफेयर्स की क्लासेस भी होंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, राइट। ये ये सेशंस आपको कैसे लग रहे हैं स्टूडेंट्स, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो ठीक है स्टूडेंट्स, मैं सेशन ओवर कर रही हूँ। Thank you, thank you so much, have a nice day.